नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET ये जो प्रीवियस ईयर पेपर की जो सीरीज चली है, इससे पहले हमने 90 क्वेश्चंस पहले ही डिस्कस कर लिए हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वाले 90 क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो एक बार आप उनको जाके चेक कर सकते हैं। आ, हमारी जो लैंग्वेज टीचर के नाम से प्लेलिस्ट बनी है वहाँ पर आप उनको देख सकते हैं। तो वीडियो को शुरुआत करने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम बेहतर कंटेंट हमेशा लाते रहते हैं। रात्रि के द्वितीय प्रहर को क्या कहते हैं? देखिए ये वाला प्रश्न यहाँ पर रखा गया है, नाइन्टी फर्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पर। सिंपल सी बात है, देखना एक पूरा जो ट्वेंटी फोर आवर हमारे एक दिन में रहते हैं पूरे, उनको हम आठ प्रहरों में विभाजित करते हैं, जिनमें से आठ प्रहरों में से जो चार प्रहर जो हैं वो दिन में आते हैं और चार प्रहर जो रात को आते हैं। दिन में अगर हम शुरुआत करें प्रारंभिक प्रहर प्रहर से तो उसको पूर्वाह्न के नाम से जाना जाता है। एंड ये जो पूर्वाह्न का समय रहेगा, देखना छः से नौ बजे तक का समय पूर्वाह्न का रहता है। एंड उसके बाद आपका मध्याह्न आता है नौ से बारह के बीच का समय जो दिन का है, तो उसको हम मध्याह्न कहेंगे। फिर अपराह्न आएगा आपका बारह से तीन बजे तक एंड सायकाल आपका तीन से छः तक का जो समय रहता है ये सायकाल का रहेगा। तो ये हो जाएंगे दिन के जो चार प्रारंभिक प्रहर। इसके बाद आता है देखना रात्रि के प्रहर जो रहा, रात्रि का जो प्रथम प्रहर है वो आता है आपका प्रदोष काल, ठीक है। लेकिन दूसरे प्रहर को क्या कहा जाता है? निशित कहा जाता है। प्रथम प्रहर का जो समय रहा रहेगा वो ठीक वैसे ही रहेगा जैसे हमने दिन से शुरुआत की थी कि जैसे आपका पूर्वाह्न है छः से नौ, बाकी वैसे तीन तीन घंटे आपने इसको आगे जोड़ते जाना है। तो पहला रहेगा यहाँ पर प्रदोष काल, दूसरा रहेगा आपका निशित एंड तीसरा इसमें रहेगा त्रियामा। तीसरा प्रहर जो है उसका नाम क्या है? त्रियामा है। ये भी आपको याद रखना है, हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न आपको पूछा जाए। और आखिरी जो प्रहर माना जाता है वो उषा का प्रहर माना जाता है, जो तीन बजे से छः बजे के बीच तक रहता है, सवेरे वाला जो समय रहता है, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना था। देखिए रात्रि के द्वितीय प्रहर को क्या कहते हैं, यहाँ पर सिंपल सा अर्थ होगा इसका निशित। मान लीजिए अगर पूछा जाए कि दिन के द्वितीय प्रहर को क्या कहा जाता है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि उसको मध्याह्न के नाम से जाना जाता है। कई बार इनका समय भी आपको पूछा जा सकता है। तो शुरुआत आपने कहाँ से करनी है? छः से नौ बजे से शुरुआत करनी है, सवेरे से, सुबह से, मतलब पूर्वाह्न से, ठीक है। और ऐसे ही आपको बाद में भी याद रखना है। तो ये था आज का पहला प्रश्न। I hope आप इस प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न यहाँ पर रखा गया है, देखिए जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्ध रचना कामायनी किस विधा की रचना है? तो कामायनी ये हम सब लोग जानते हैं आधुनिक युग का सबसे श्रेष्ठ महाकाव्य इसे ही माना जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है। कामायनी में कितने सर्ग हैं? पंद्रह सर्ग हैं। ये वाला प्रश्न भी आपको पूछा जाता है। कामायनी में रस कौन सा रहा है? शांत रस रहा है। और इसमें छंद कौन सा है? तांटक इसमें छंद रहा है। ये जो मेन मेन चीजें हैं कामायनी के बारे में, और इसमें किस दर्शन का प्रभाव रहा है, जो शैव दर्शन आनंदवाद का इसमें प्रभाव रहा है, ये चीज भी आपको कामायनी के संदर्भ में पता होनी चाहिए।
ना कि आपका पूरा कामायनी, बल्कि आप देखेंगे कि जयशंकर प्रसाद के ऊपर ही शैव दर्शन आनंदवाद का प्रभाव हमें देखने को मिलता है। जो भी आपके छायावाद के चार प्रसिद्ध लेखक रहे हैं, उन चारों पर अलग अलग दर्शनों का प्रभाव रहा है, जिसमें इंपॉर्टेंट नाम आपका निराला का भी आता है देखना, जिसके ऊपर जो आपका ये शंकराचार्य का अद्वैतवाद का प्रभाव रहा, जबकि जो आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के अलावा सुमित्रा नंदन पंत यहाँ पर रहे हैं, उनके ऊपर किसका प्रभाव है, तो उनके ऊपर सिंपली आपको याद रखना है कि जो आपका अरविंद दर्शन का प्रभाव और महादेवी वर्मा, उनके ऊपर आपका ये जो आपके बौद्ध दर्शन दुखवाद का प्रभाव देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। यहाँ पर कामायनी का रचना वर्ष 1935 है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जयशंकर प्रसाद की अंतिम काव्यकृति ये मानी जाती है। श्रद्धा, इड़ा, मनु और कुमार, ये इसके प्रसिद्ध चार पात्र हैं। इनके बारे में भी हो सकता है आपको पूछा जाए, और ये पात्र किस किस के प्रतीक हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बाकी इनके जो पंद्रह सर्गों में से प्रथम जो सर्ग है वो चिंता है, आखिरी सर्ग जो है वो आपका आनंद सर्ग है। तो इस तरीके से आप इसको याद रख लीजिए। बाकी इनको याद रखने की ट्रिक हमने वीडियो में बताई हुई है live classes के अंतर्गत भी। तो अगर आप पूरा कोर्स बाय करना चाहते हैं एल टी टेट का, तो आपको वन थाउजेंड में वो मिल जाएगा, जिसमें आपको लगभग लगभग फिफ्टी लेक्चर्स रहेंगे, तो आप उसे भी बाय कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे। मदन मोहन गुगलानी साहित्य में किस नाम से जाने जाते हैं? तो यहाँ पर देखिए जो मोहन राकेश रहे, इन्हें ही क्या कहा जाता है, मदन मोहन गुगलानी कहा जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रखनी है। सुदामा पांडे धूमल धूमिल ये साठोत्री कवि के कविता के रचनाकार रहे हैं, इनके बारे में भी आपको थोड़ा सा याद रखना है। आपको देखना रोटी और संसद सबसे प्रसिद्ध इनकी कविता रही है। इसके अलावा इनकी जो लंबी कविता रही पटकथा, उसके बारे में भी आप थोड़ा सा पढ़ के जाएं। मोची राम जो है इनकी एक और कविता है जो बहुत ही प्रसिद्ध है, अकाल दर्शन नक्सलबाड़ी, ये जो आपके धूमिल की महत्वपूर्ण रचना है देखना। मोहन राकेश ये नाटककार के रूप में भी रहे, आधे अधूरे इनकी सबसे प्रसिद्ध कृति लहरों के राजहंस, आषाढ़ का एक दिन, तीन प्रसिद्ध कृतियां। हिंदी कहानी एक बहुत बार बार इनकी पूछी जाती है देखना, जो मलबे का मालिक, जिस पर हीना नामक मूवी भी बनी है हिंदी फिल्म। ठीक है, ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है मोहन राकेश से। ठीक है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनके बचपन का नाम रहा सूर्य कुमार, ये आपको याद रखना है, छायावाद के अंतर्गत आते हैं और छायावाद का रुद्र इन्हें कहा जाता है। और साथ ही साथ याद रखना है कि निराला को ही छायावाद का शलाका पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। तो सुदर्शन इतना ज़्यादा जरूरी राइटर नहीं है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके बाद यहाँ पर लिखा है देखिए, राम बोला किस कवि का बचपन का नाम था? तो आसान सा प्रश्न है देखना ये कि राम बोला किसका नाम था, तो ये हम सब लोग जानते हैं तुलसीदास का बचपन का नाम क्या रहा, राम बोला रहा है। तुलसीदास, आत्माराम और हुलसी इनके माता पिता रहे। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है देखना इसके बारे में। एंड दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है कि तुलसी से संबंधित अन्य चीज़ें हैं कि इन्होंने किन किन भाषाओं में रचनाएं रची हैं, तो दो ही भाषाओं में इन्होंने रचनाएं रची हैं, ब्रज और अवधी में समान रूप से। इनका संपूर्ण साहित्य समन्वय की विराट चेष्टा कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है देखना। एंड जो रामचरितमानस रही इनकी श्रेष्ठ कृति, जिसको मतलब इनकी प्रसिद्धि का आधार भी उसे माना जाता है। ठीक है, तो वो चीज़ भी आपको याद रखनी है। उसकी भाषा जो है इन्होंने अवधी भाषा रखी है, जिसको लिखने में इन्हें लगभग ढाई वर्ष का समय लगा था, दो वर्ष सात महीने ग्यारह दिन के आसपास, ठीक है। तो इसको आप याद रख लीजिए। पंचवटी में कौन सा समास है? तो देखिए यहाँ पर सिंपल सा था द्विगु समास, लेकिन बहुत सारे लोग जो है इसमें आपका बहुव्रीहि समास भी करते हैं, क्योंकि पंचवटी जो जगह है ये रामायण में जो जगह रहती है उसको ज़्यादा मतलब माना गया है कि उसके लिए रूढ़ हो गया है, लेकिन यहाँ पर पांच वाटिकाओं का जो समूह रहेगा वो पंचवटी हो जाएगा। तो इस बात को भी आपने यहाँ याद रखना है। जो संख्यावाचक विशेषण जहाँ पर पहले आ जाए प्रारंभ में, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, द्विगु समास कहते हैं। ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रखनी है। तो देखिए संधि समास, यहाँ से आपको जरूर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका संधि से ही रखा गया है। देखिए तो यहाँ पर लिखा है नैन शब्द में कौन सी संधि है। देखिए अगर आपको यहाँ पर नैन शब्द का विच्छेद करना हो तो आपको सिंपली ये याद रखना है ने प्लस अन, ठीक है। तो ने और अ, ए के बाद अगर अ हो तो उसका क्या हो जाता है, अय हो जाता है। जैसे इसका क्या हो जाएगा, नयन हो जाएगा। तो मतलब यहाँ पर ये कहाँ पर होता है, ये आपका अयादि संधि में होता है, जहाँ पर अय आय अव आव ये चीज़ें रहती हैं बीच में, मतलब वही आपको याद रखना है कि वो क्या रहेगा, आपका अयादि संधि रहेगा। और ये संधि के ऊपर हमने कंप्लीट लेक्चर अपना यूट्यूब में डाला भी है, देखना उसको आप देख सकते हैं। एंड हालांकि हमारा जो व्याकरण से संबंधित एक इसमें आपकी ये प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ पर भी आपको संधि से रिलेटेड जो है वीडियोस मिल जाएंगी। बहुत ही आसान है देखना आपका अयादि संधि, यण संधि, वृद्धि संधि, मतलब ये स्वर संधि का ही एक भेद है। आपको इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि नयन में कौन सी संधि है। अगर आपको स्वर व्यंजन और विसर्ग संधि में पूछा जाए तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि स्वर संधि का कौन सा भेद है इसमें, अयादि संधि, ठीक है। अयादि संधि का जो पहचान थी वो अय आय अव आव इत्यादि ही रहेगा। एंड यण संधि में आपको याद रखना है कि आपका व और य से पहले का जो वर्ड रहेगा वो इसमें क्या रहेगा, वो आधा हो जाता है। जैसे प्रति प्लस एक है प्रत्येक, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, त से पहले क्या लग रहा है, देखिए य, मतलब य से पहले त क्या है, आधा हो गया, ठीक है। जैसे मध्वाचार्य है ना, मधु प्लस आचार्य, तो यहाँ पर आप देखेंगे मध्वा, तो व से पहले आधा ध जो है यहाँ पर लग जाएगा। तो एक सिंपल सी ट्रिक है ये यण संधि की और अयादि की, अय आय अब आब होगा। वृद्धि संधि में मात्राओं में बढ़ोतरी हो जाएगी, जैसे इकैक, इकैक में देखिए दो मात्राएं हैं ऐ की, और औ की भी दो मात्राएं हो जाएगी, जैसे महौज होता है, देखना ये बार बार इसका उदाहरण दिया जाता है, महा प्लस ओज महौज, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर हम सिंपली क्या देखते हैं कि बीच में मात्राएं कितनी लगी हैं, तो जहाँ पर भी आपको दो मात्राएं दिख जाएं वो आपका वृद्धि संधि हो जाती है, ठीक है। और दीर्घ संधि आप सबको पता है, जैसे आपका दीर्घ स्वर है, जैसे आ है, ई है और ऊ है, ठीक है। ये जो बड़ी मात्राएं आपको कहीं पर भी बीच में दिखेंगी इन तीनों वर्णों की, तीनों स्वरों की मात्राएं, तो वहां पर समझ लीजिए कि वहां पर क्या आपका दीर्घ संधि है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सभी संधियों की पहचान हो जाएगी। और गुण संधि में बचता है आपका ए और ओ, ठीक है, जैसे राम प्लस ईश रमेश।
ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है कि ए की मात्रा बीच के वर्णों में अगर लगी हो तो समझ लेना है आपने वहां पर क्या है आपका, वहां पर आपका गुण संधि है। तो सिंपल सा प्रश्न था ये वाला भी देखना। तल्लीन शब्द का संधि विच्छेद, पहली चीज तो याद रखना है तल्लीन में कौन सी संधि है आपका, यहाँ पर रहेगी व्यंजन संधि। देखिए त के बाद यदि ये कह रहा है ल आ जाए तो वहां पर क्या हो जाता है, जो प्रारंभिक त है वो ल में तब्दील हो जाता है, बाकी आगे का वैसे के वैसा ही रहता है। तो तत् प्लस लीन क्या हो जाएगा, तल्लीन हो जाएगा। बहुत ही आसान है ये वाला भी देखना। और व्यंजन संधि के कुछ एक नियम हैं जिनको आपको याद रखना पड़ेगा। सिंपल सी बात आपको जैसे याद रखनी है। तो त से संबंधित कुछ नियम हैं, उनको आप हमने विस्तार से किया हुआ है, तो आप इन चीज़ों को भी देख सकते हैं पूरा संधि वाले चैप्टर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि आगे क्या है। नेक्स्ट लिखा है देखिए भूत बलि में कौन सा समास है। तो यहाँ पर देखिए संधि से भी प्रश्न पूछे गए और समास दोनों से भी आपको यहाँ पर प्रश्न रखे गए हैं। तो भूत बलि यहाँ पर आपको याद रखना है कि इसमें तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास मतलब भूत की बलि, ठीक है, याद रखना है। सिंपल सी बात है कि यहाँ पर तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास के कितने भेद हैं आगे ये भी आपको कई बार पूछा जा सकता है, तो इसमें भी आपको याद रखना है। आ, याद रखिए इसको, है ना, इंपॉर्टेंट है, छह भेद हैं इसके। पराध्वनिक का अंग्रेजी पारिभाषिक शब्द क्या है, तो यहाँ पर एक पारिभाषिक शब्द ये पहले रखे जाते थे, अब एलटी कमीशन में जो है इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपने थोड़ा सा इनको ध्यान में रखना है। तो इसको हम कहेंगे सुपरसोनिक। एंड मधुवरी में कौन सा समास है, देखिए मैंने पहले ही यहाँ पर आपको कहा था कि जहां पर भी व से पहले, य से पहले आपको अर्ध ये वर्ण दिखे तो समझ लीजिए कि वहां पर क्या है आपका, वहां पर आपका यण संधि हो जाती है। ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी थी। तो हमने कुछ भी नहीं करना है, इसमें बीच में देखना है कि आधा वर्ण तो नहीं लगा है वो और यह से पहले, तो समझ लीजिए कि वहां पर क्या हो जाएगा आपका यण संधि हो जाएगा। और कैसे आप इनको पहचानेंगे अयादि गुण वृद्धि को, वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, तो उसको भी आप एक बार याद रखें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अंगद का पांव किस लेखक की कृति है, तो ये श्रीलाल शुक्ल की व्यंग्यात्मक कृति है, इसको भी आपने याद रखना है। ठीक है, दिनकर ने लिखा था नेता नहीं नागरिक चाहिए, देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। महादेवी वर्मा, इनके जीने की कला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनकी जो निबंधात्मक कृतियां रही हैं। तो थोड़ा बहुत आप इन रचनाकारों के बारे में जरूर पढ़ के जाइए, यहाँ से आपको हो सकते हैं प्रश्न पूछे जाए, इनकी निबंधात्मक रचनाएं हैं या इनकी रेखा चित्र हैं, संस्मरण है, जो भी चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है, उनके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा जरूर पता होना चाहिए। यहाँ पर एक शब्द शुद्धि वाला प्रश्न भी आपके बीच में रखा गया है, देखिए कि कौन सा शब्द यहाँ पर शुद्ध है, तो यहाँ पर कृपया प पूरा लगेगा कृपया में, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना था, आसान सा प्रश्न है। प्रत्यंचा किस किस संबंध किस शब्द से मेल खाता है, तो सिंपल है, साधारण है ये वाला प्रश्न भी, धनुष से। धात्री शब्द का स्त्रीलिंग धात्रा है ना, इस पे कुछ भी नहीं था, स्त्रीलिंग पुल्लिंग ये आसान से प्रश्न है, इनको आपको ये याद रखने के लिए बुक को उठाना पड़ेगा और टाइम टू टाइम जो है इनको पढ़ते भी रहना पड़ेगा। मतलब ये आपको सब्जेक्ट की कितनी नॉलेज है, ये मतलब बेसिक चीज़ें हैं, यही आपको याद रखनी है। यहाँ पर अगला प्रश्न जो है वो साहित्य से एक बार फिर से रखा गया है। देखिए अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला था, तो ये कितनी नावों में कितनी बार पर इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, जबकि साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हें किस रचना पर मिला था? वो मिला था इन्हें आंगन के पार द्वार पर। तो ये वाला इंपॉर्टेंट है देखना, प्रश्न बहुत बार पूछा गया है ये कितनी नावों में कितनी बार पर कौन सा पुरस्कार मिला था, ऐसे भी आपको पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। आपने कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे ये बताना है कि इन्हें किस वर्ष जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला और किस वर्ष जो है इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। यहाँ पर यह प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है, देखिए इनमें से कौन सी कृति जो है वो अज्ञेय की नहीं है। तो आपको याद रखना था अज्ञेय की कृति जो यहाँ पर है अबूतर कबूतर, ये इनकी कृति नहीं रही। ये किसकी कृति थी ये भी आप मुझे बताइए, ठीक है। और अज्ञेय का यहाँ पर यात्रा वृतांत भी एक है, वो भी आपको पता रखना है, तो कौन सा है, है ना, बहुत ही सिंपल है देखना, उसको भी आपको ढूंढना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राहुल सांकृत्यायन को किस प्रकार का उपन्यासकार कहा जाता है? तो यहाँ पर मेरे हिसाब से इस प्रश्न का जो उत्तर है वो प्रगतिवादी होना चाहिए, ठीक है। बाकी आपको क्या लगता है ये आप मुझे बताएं, लेकिन आंचलिक मेरे हिसाब से इसमें नहीं होना चाहिए था, या इनमें से कोई नहीं होना होगा, ठीक है। तो प्रगतिवादी जो उपन्यासकारों में राहुल सांकृत्यायन का नाम आएगा, ये आपने एक बार खुद भी चेक कर लेना है। अगर आपके पास कोई ऑथेंटिक प्रूफ, प्रूफ है तो फिर आप मुझे इसको बताइए, ठीक है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए व का उच्चारण स्थान क्या है, तो वह दंतोष्ठ्य, ठीक है, दंतोष्ठ्य। और ये उच्चारण स्थान से संबंधित भी हमने देखना कंप्लीट किया हुआ व्याकरण वाली सीरीज में, वहां पर आप देख लीजिए। इसको याद रखने के सिंपल से कुछ एक ट्रिक्स हैं, जैसे आपको विसर्ग नाम कंठ, इचुयेशनम तालु, है ना, ऐसे करके आपका पूरे के पूरे स्वर और व्यंजन सारे के सारे उसमें समाहित हो जाते हैं। तो एक बार आप उसको भी देखिए पुराने लेक्चर्स को, क्योंकि उच्चारण स्थान से आपको देखना डेफिनेटली एक प्रश्न पूछा जाता है। रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन थे? तो पहली चीज़ आपको याद रखना है कि ये प्रथम हास्य और व्यंग्यात्मक लेख के तौर पर माना जाता है इसको, ठीक है, ध्यान रखना है। ये रानी केतकी की कहानी इंशाअल्लाह खां की रचना रही है, इसे उदयभान चरित के नाम से भी जाना जाता है। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है देखना, रानी केतकी की कहानी को किस अन्य नाम से जाना जाता है, तो याद रखना है आपको उदयभान चरित, ठीक है, इंपॉर्टेंट नाम है देखना। श्रद्धाराम फिलौरी, श्रद्धाराम फिलौरी ये भाग्यवती उपन्यास के रचनाकार रहे हैं 1877 में। लल्लू लाल इनकी जो प्रेम सागर रही इंपॉर्टेंट कृति। एंड गोपाल दास गहमरी ये आपके जासूसी उपन्यासकार रहे हैं, यहाँ पर गहरी हो गया देखना, ये गहमरी है, ठीक है, ठीक है। इन्हें <clears throat> हिंदी का <coughs> कॉनल डायल भी कहा जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं, गवाक्ष किस अंग्रेजी शब्द का हिंदी पारिभाषिक शब्द है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है विंडो। रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सोन, इस दोहे के भाग में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर आप सब लोग जानते हैं श्लेष अलंकार, जहाँ पर एक ही शब्द जो है बार बार प्रयुक्त हो गया हो लेकिन उसका अर्थ जो है अलग अलग रहे वो आपका श्लेष। वक्रोक्ति, जहाँ पर आपका आ, मतलब शब्द के आधार पर चमत्कार की बात की गई हो, मतलब टेढ़ी उक्ति रखी गई हो, तो वो वक्रोक्ति। परसर्ग किसे कहते हैं? जो कारक चिन्ह है उन्हें हम क्या कहेंगे? परसर्ग कहेंगे। तो सिंपल सा प्रश्न है ये वाला भी।
दोहा किस प्रकार का छंद है? तो दोहा आपका मात्रिक छंद है। यहाँ पर आपको अर्धसम मात्रिक छंद इसको याद रखना है, ठीक है। अर्धसम मात्रिक छंद, अगर मात्रिक छंद में भी पूछा जाए तो अर्धसममात्रिक मतलब जिसके दो जो आपके चरण हैं, दो, दोनों चरणों में जैसे एक और तीन जो है ये सिमिलर होते हैं, देखना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। निम्न पर्यायों में इंद्र की पत्नी का पर्याय कौन सा नहीं है? इंद्राणी, शची, शुचि। शुचि जो है वो इसका ये नहीं है। विपात्र मुक्तिबोध की किस विधा की रचना है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना था कि विपात्र जो है ये मुक्तिबोध का उपन्यास है, ठीक है। एक ही इसने उपन्यास लिखा था, देखना, ये भी आपको याद रखना। और इसके काव्य संग्रह जो है मुक्तिबोध के दो ही रहे हैं, चांद का मुंह टेढ़ा और भूरी भूरी खाक धूल, ठीक है, इनको आपने याद रखना है। बाकी मुक्तिबोध की लंबी लंबी कविताएं हैं तीन, जिसमें ब्रह्म राक्षस, भूल गलती और अंधेरे में, ये तीनों इंपॉर्टेंट है देखना, इसके बारे में आपको जरूर पढ़ के जाना है मुक्तिबोध से संबंधित। कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है कि मुक्तिबोध जो है कौन से सप्तक के अंतर्गत आते हैं? ये तार सप्तक के कवियों के अंतर्गत आते हैं और सबसे पहले तार सप्तक के कवियों में इन्हें ही शामिल किया गया था और ये नई कविता के भी प्रारंभिक कवि माने जाते हैं। इनके बारे में आपको ये याद रखना है। आपने मुझे बताना है कि मुक्तिबोध की कौन सी कृति है जो अंग्रेज सरकार द्वारा, सॉरी, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा सरकार द्वारा बैन कर दी गई थी, ठीक है, उसको आपने कमेंट सेक्शन में जाके बताना है। प्रेमचंद द्वारा लिखित हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो देखिए प्रेमचंद ने पहले अपने उपन्यास जो थे वो उर्दू में नवाब राय के नाम से उसने लिखे थे, लेकिन बाद में उन्हीं उपन्यासों को उसने हिंदी में रूपांतरित किया हुआ था। तो शुरुआत से ही जो हिंदी में इसने लिखा था वो था सेवा सदन, ठीक है, इसे बाजार हुस्न के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, ये बात भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, देखना इनके बारे में इंपॉर्टेंट है ये सेवा सदन। गोदान कृषक जीवन की त्रासदी इसको कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर दराई दरियाई घोड़ा किस रचनाकार का कहानी संग्रह है? तो ये उदय प्रकाश का कहानी संग्रह रहा है, ठीक है, इंपॉर्टेंट नाम है देखना। मोहन राकेश की कहानी एक प्रसिद्ध आती है जो मलबे का मालिक। काशीनाथ सिंह की कहानी आती है अपना रास्ता लो पावा। अमरकांत की कहानी आता है दोपहर का भोजन और डिप्टी कलेक्टर, ठीक है, ये वाले आपको पूछे भी गए थे देखना, दोपहर का भोजन, डिप्टी कलेक्टर वगैरह लास्ट टाइम, ठीक है, इनको आपने याद रखना है। अमरकांत बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका ये रचनाकार, ठीक है। गतिशील चिंतन के रचयिता कौन रहे? तो ये रहे हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनसे आपने याद रखना है देखना। हजारी प्रसाद द्विवेदी जो एक आलोचक और निबंधकार के रूप में भी महत्वपूर्ण नाम है, ठीक है, इसको याद रखिए आप। तो यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, द्विवेदी युगीन जो निबंधकारों में इसकी सबसे इंपॉर्टेंट कृति आती है देखना संपत्ति शास्त्र, उसको आपने जरूर याद रखना है, है ना। एंड रसज्ञ रंजन एक और रही। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, ये जो आपके केंद्र में रहे हैं निबंध और आलोचना के, इसको याद रखना है। प्रताप नारायण चौधरी जो इतना ज़्यादा जरूरी नहीं है। संत कबीर पर आधारित एवं हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखे द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी रही? तो ये थी कबीर पर जो पुस्तक पुस्तक रही हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा।
कबीर शीर्षक से इन्होंने इसको रखा था। आज का आखिरी प्रश्न यहाँ पर है, देखिए, मोही का हंसती की कोह रही मुझ पर हंसता है या मुझे बनाने वाले कुम्हार पर। तो यहाँ पर यह पंक्ति जायसी ने किसे कही है? तो हम सब लोग जानते हैं कि जायसी ने जब शेरशाह सूरी ने उसे उसकी कुरूपता का मजाक उड़ाया था तो उसने उस वक्त ये पंक्तियाँ उसके लिए कही थी और जिससे शेरशाह सूरी प्रभावित हुए और उन्होंने उसे अपने दरबार में रखा था। और यही चीज़ रही कि बाद में जो आपका जायसी रहा उन्होंने शेरशाह सूरी की प्रशंसा जो है वो अपने पद्मावत के आरंभ में की है, जो शाह वक्त की प्रशंसा रहती है मसनवी शैली के अंतर्गत। तो ये चीज़ें हैं, यहाँ पर आपको याद रखना था कि जितनी भी चीज़ें जो रही है देखना, इस प्रश्न में हमने देखा 120, चार पार्ट्स में हमने इसको डिवाइड किया 120 प्रश्नों को 30-30 की सीरीज़ में। आज के जो प्रश्न थे बहुत ही आसान से प्रश्न इसमें रखे गए थे और इसमें कोई ज़्यादा चीज़ें आपको बताने लायक नहीं थी। मैक्सिमम प्रश्न यहाँ पर व्याकरण से थे, लेकिन साहित्य से संबंधित भी कुछ एक प्रश्न रहे हैं। तो व्याकरण वाला देखना बहुत ही आसान सी चीज़ें हैं, हमेशा ये आपको पढ़ के ही नहीं आएंगी, थोड़ा सा आपको इसके बारे में प्रैक्टिकल प्रैक्टिस भी ज़रूरी है, मतलब आपको नॉलेज होना भी ज़रूरी है, ठीक है। तो कोई आपको बता नहीं सकता, जैसे पर्यायवाची हो गया, पुल्लिंग हो गया, स्त्रीलिंग हो गया, है ना, ये किसके रहे हैं, तो ये आप आपको खुद से ही करनी है। लेकिन यहाँ पर जो समास संधि वाले हैं इनके ऊपर ऑलरेडी हमने लेक्चर्स तैयार किए हुए हैं, तो आप उनको एक बार ज़रूर देखिए, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे 2017 वाला जो पेपर है उसके बारे में अगले भाग में। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसा कंटेंट लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे। तो फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए आप Hindi sahitya warta के साथ। शुक्रिया, जय हिंद।